हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू माई चैनल फ्रेंड्स आज आज आपको एक बहुत ही प्यारा डिजाइन बताएंगे जो सिख स्रोब में बनकर एक कंप्लीट होता है तो चलिए शुरू करते हैं पहले फंदे को आप स्लिप कर लीजिए और उनके धागे को अपनी साइड लाईए तीन फंदा आप उल्टा बुनाई कीजिए एक दो ते एक फंदा साइड का तीन फंदा हमने उल्टा बुनाई किया फिर उनके धागे पीछे ले गए एक फंदा सिधा फिर उनके धागे को उल्टा उनके धागे पीछे लेगे एक फंदा सीधा उनके धागे को अपनी साइड लाए और एक दो तीन तीन फंदा उल्टा फिर उनके धागे पीछे लेगे एक फंदा सीधा देखिए फ्रेंट्स एक फंदा साइड का है तीन फंदा उल्टा बुनाई किये, एक फंदा सीधा, फिर तीन फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, तीन फंदा उल्टा और फिर एक साइड का फंदा है, अब हैं हम आ गए, सेकंड रो में, सेकंड रो में देखिए, फंदे को हम स्लिप करते हैं, अजो हमने राइड साइड म हम सीधा बुनाई करेंगे एक दो तीन एक फंदा फिरून के धागेक अपने साइड करके एक फंदा हम उल्टा बुनाई करेंगे क्योंकि हमने राइट साइड में इसे सीधा बुनाई किया थे फंदा फिरून के धागेक पीछे ले जाएंगे तीन फंदे हम सीधे बुनाई क करेंगे फिर एक फंदा उल्टा बुनाई करेंगे फिर तीन फंदे हम सीधे बुनाई करेंगे कि उनके धागे को अपनी साइड लाएंगे एक फंदा उल्टा फिर देखिए हमारा ये तूरों कब्रीट हो गया है यह हम आगे थार्ड रो में फर्स्ट फंदे को स्लिप करेंगे उनके धागे को अपनी साइड लाएंगे और तीन फंदा हम उल्टा बुनाई करेंगे फिर उनके धागे को पीछे ले जाएंगे एक फंदा सीधा बुनाई करेंगे फिर तीन फंद लटे तुम्हें कि दहागे पीछे लगे एक फंदा सीधा नहीं कि घागे को अपनी स्राइब लिया पीण की पंदा हुलता मैं है पिर एक भांदा है सीधा ईया है एस थाढ़र रोव कमपलीट होगे अब हम आ गए ये फोर्थ रो में फर्स्ट फंदे को स्लिप करेंगे, उनके धागे को पीछे ले जाएंगे, तीन फंदे हम सीधा गुनाई करेंगे, फिर उनके धागे को अपनी साइड लाएंगे, एक फंदा उल्टा, उनके धागे को पीछे ले गए, हम तीन फंदा सीधा, उनके धागे को अपनी साइड लाएं एक फंदा उल्टा फिर उनके धागे को बैक साइड ले गए तेम फंदे सीधे पिर उनकी धागे को अपनी साइड लाए एक फंदा सिता यह हमारा फोर्थ रो कम्प्लीट हो गया फ्रेंड्स देखिए वन से लेके फोर रो तक हमको ऐसे ही बुनाई करना है इसके बाद आपको फिफ्थ रो में डिजाइन का यह सेकेंडर स्टेप है देखिए फर्ष फंद पिर उनकी धागे को पीछे ले जाएंगे अब देखिए एक दो तीन चार चार स्लाइऑ हमने बुनाई की थी तो हमने यह देखिए यहां से इस होल से एक लूप यहां से लेंगे लूप को थोड़ा ऐसे बराबर में रखिएगा फिर उनके धागे को ऐसे स्लाइग में यूप और लेजियेगा लेखियें पिर उनके धागे को लप Revelation 1ब कस घाली बार भा भीछ तब मतंदने टीजियेगा कि निश्यरे छोल से उप ग्लोप निकालियेगा है। फिर उनके धागे को लप लप beginning एगा फिर ये 5 वी 12 परसे देखिये ऐसे फिर उनके धागे को अपनी साइड लाइए और तीन फंदे आप उल्ठे बुनाई किजिए एक, दो, ते, तिन फंदे आपने उल्टे बुनाई किया, उनके धागे को पिछे ले गए, फिर फ्रेंड्स, एक, दो, तीन, चार, यहां से आप इस होल से एक ऐसे, एक लूप लिया, उनके धागे कोला पेटा, फिर दुबारा दूसरे होल से आपने दूसरा लूप लिया, फिर उनके धागे कोला पेट लिया, फिर तीसरे होल से आपने एक लूप लिया, फिर उनके धागे कोला पेट लिया, फिर चोथे होल से आपने एक लूप लिया, और फिर उनके धागे को लपेट लिया और इस फंदे के अपने बुनाई कर लिए तो देखिए हमने दो डिजाइन आपको बताया है फिर उनके धागे को अपने साइट किया और तीन फंदे हम उल्टा बुनाई करेंगे फिर लाष्ट का एक फंदा है इसे हम सीधा बुनाई कर लिते हैं तो फ्रेंड्स देखिए यह फिफ्ट रोह हमारा कंप्लीट हो गया है अब डिजाइन के हम सिक्स रोह में आते हैं क्योंकि उन से लेकिए इए जैइन बनकर तयार होता है तो हम फर सीधे जो हैं उन्हें हमने सीधे बुन लेने हैं फिर उन के दागे को अपनी शाइड लाना है अब जो हमने यह लूप और फंदा लिया हुआ था यह सभी को एक साथ ऐसे बुनाई कर देना है और इसे जो है देखें इसको जो है यहां बराबर में इसको ऐसे लाना है और फिर ऐसे टाइट खीज देना है फिर इसके बाद यह तीन फंदे हमारे सीधे बुने जाएंगे मून के धागे को अपनी साइड लाएंगे और देखिए देखिए जो हमारे सभी फंदे और लूप है एक साथ हम ऐसे उल्टा बुन लेंगे और इस स्लिप कर देंगे इसको उनके धागे को पीछे ले जाएंगे और यह से आप यहां बराबर पे ऐसे कर देजिगा फिर तीन फंदे आप सीधे बुनाई कर लेंगे एक तो तेन और एक फंदा आट डिस्टीज उसे आप उल्टा पुदाई कर लेंगे तो फ्रेंड्स देखिक हैं डिजाइं बनकर कितना कुछ दिजाइन बनकर आया है तो इस तरह यह दिजाइन देखिए यह डिजाइन इस तरह बनेगा और इसी six row को आप complete दोहराते रहेंगे तो ऐसे ही डिजाइन बनकर आपका तयार होगा बहुत ही प्यारा और खुबसूरत डिजाइन यह बनकर आएगा फ्रेंड इसे बनाएए और वीडियो अच्छा लगा हो डिजाइन अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर कीजिएगा सेर कीजिएगा अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नखिया हो तो सब्सक्राइब कर लिजिएगा फ्रेंड और वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धने बाद मिलते हैं नेस्ट वीडियो में बाए बाए